दोस्तों हमारे बॉलिवुड के सबसे दमदार और अपनी आक्टिंग के लिए जाने जाने वाले अभिने ताक्षे लाडी कुमार यानि कि अक्षे कुमार को कौन नहीं जानता होगा जिन्हों ने अपने लंबे करियर में एक से बढ़कर एक कई हिट फिल्में दी हैं और यह दर्शक इन अपकमिंग मूवीज का बेसबरी से इंतजार करते हैं क्योंकि यह अपनी हर मूवी में अपने हर तरीके के के केदार से लोगों के दिलों में अपनी अलग पहचान बनाते आएं है तो ऐसे में उनके फैनस जानना चाहते हैं कि उनकी अपकमिंग मूवी कौन सी होगी फिल्म में उनका किरदार कौन सा होगा और फिल्म की कहानी में क्या ट्विस्ट होगा अगर आप भी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस विडियो के एंड तक बने रहें और साथ ही इस दमदार अभी नेता के लिए आप हमारी विडियो को लाइक करना ना भूलें जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बॉलिवुड के खिलारी कुमार अपनी फिल्मों से साल में बॉक्स ओफिस पर अच्छी खासी कमाई कर लेते हैं उनकी फिल्में बॉक्स ओफिस पर दर्शकों को बेहत पसंद आती है साल 2019 में उनकी कई फिल्में बॉक्स ओफिस पर दस्तक दे चुकी हैं जिन में मिशन मंगल, केसरी, हाउस फुल फोर और गुड न्यूज जैसी मूवीज बॉक्स ओफिस पर चौका मार चुकी हैं ऐसे में आपको बता दें कि दर्शक उनसे यहीं उम्मीद कर रहे हैं कि साल 2020 में भी अक्षे कुमार अपनी एक दो नहीं बलकि कई मूवीज के साथ बॉक्स ओफिस पर दस्तक दें तो आपको बता दें कि सभी मूवीज में अक्षे कॉमेडी, सीरियस, रोमांस, ड्रामा, आक्शन और सस्पेंस से भरी कहानियों के साथ बॉक्स ओफिस पर आने वाले हैं इनमें लक्षमी बम, हेरा फेरी 3, अतरंगी रे, बंटी और बबली पार्ट टू, बच्चन पांडे और पृत्विराज जैसी मूवीज से बॉक्स ओफिस पर तहल का मचाने वाले हैं साथ में आपको बता दें कि ये एक और अपनी अपकमिंग मूवी बेल बॉटम के साथ बॉक्स ओफिस पर जल्द ही दस्तक देंगे ऐसे में अक्षे कुमार के फैंस बहुत एक्साइटिट हैं कि वो अपकमिंग फिल्म के साथ बॉक्स ओफिस पर एक नई कहानी और ट्विस्ट एंड टर्न के साथ दस्तक देंगे जो कि बॉक्स ओफिस पर काफी अच्छा रिस्पॉंस करती हुई नजर आएगी आपको बता दें कि उनके आने वाली फिल्मों को लेकर दर्शकों के बीच काफी ज्यादा एक्साइटमेंट देखने को मिलती है ऐसे में उन्होंने अपनी एक और मूवी से दर्शकों का एक्साइटमेंट डबल कर दिया है जो कि रिलीज होगी साल 2021 के जनवरी के महीने में जिसमें अक्षा अपने दमदार अभिने से दर्शकों का दिल जीतते हुए नजर आएंगे जैसा कि अक्षा कुमार ने अपने इस फिल्म के फर्स्ट लुक को अपने सोचल अकाउंट के जरीए शेर करते हुए अपने फैंस के लिए लिखा है आपको बता दें कि अक्षा कुमार इस फिल्म में असी के दशक की कहानी को पेश करेंगे जो की एकदम रियल लाइफ बेस्ट आधारित होने वाली है और हर फिल्म की तरहा इस फिल्म में भी अक्षा का गेट अप काफी बदला हुआ नजर आएगा जैसा कि आपने इनके फर्स्ट लुक में देखा होगा कि अक्षा एक रेट्रो कार पर बैठे हुए नजर आ रही है फिल्म की स्क्रिप्टिंग पर जल्द ही काम शुरू कर दिया जाएगा और जैसे ही उनके शेडियूल पर काम शुरू किया जाएगा साथ ही आप सभी को फिल्म का ट्रेलर और टीजर साल के एंड तक देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आपको अक्षे कुमार की अपकमिंग मूवी का कितना बेस सबरी से इंतजार है आप अपनी राए हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही बॉलिवूड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही खबरें जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें